आप इन हातों की शक्ति नहीं जानते हो पता नहीं है का हात में क्या ताकत है गुरु मराद हात यूँ क्यूं करते हैं किसी भी देवता को देखो मंदिर में यूँ क्यूं करते हैं पैर भी तो यूँ कर सकते हूँ उटा के हाती क्यूं करते हैं कि शक्ति है हातों में सबीक रहों की शक्ति रासी की सक्ति नक्षत्र की 27 नक्षत्र की सक्ति देखो चार पांच चेज सांट आट कॉ दश under्बादर झुल् नक्षत्रों की शक्तिया आज एक रहस्य भी बता देता हूँ आप memories है किसको मालूम है देखो ये बच्चा तु कां से आया रे बेटा हिम्मत नगर तेरी हिम्मत की दाथ देता हूँ जो हिम्मत नगर से किष्ण गिरी तक आने की हिम्मत करता है अब देखो इसका हाथ बेटा ए शशांग इसके हाथ दिखाओ इसका हाथ दिखाओ रेका नहीं हाथ हमको हाथ देखना है मेरा भी हाथ देख लेना कभी काम पड़े अभी देख लो तुम अपना हाथ मत दिखाओ मैंसे है तुम्हारा हाथ तुम बुदर दिखाओ रे कि अब इसका हाथ देखो हो हात लंबा है देखो हाथ याने यह हतेली उंगली छोटे हैं देखो आप लृत बहुत बड़ा रहस्यों सिस्य को मत बताना लेकिन सब को बताना है यह क्या रहस्य है जिन जिन के हाथ लंबे हैं उंगली छोटी है वो कौन है तुम्हारा उंगली लंबा है उसका भी लंबा है उंगली भी लंबी हाथ भी लंबी है वो हाथ नीचे कर दो उंगली छोटी होना देखो ये बच्चे की उंगली छोटी है इसकी उंगली छोटी है लेकिन हाथ लंबी है ये अगनी तत्व वाला हाथ है क्या हाथ है इनका लगना हाथ देखो एबाई चस्मा बड़ा उसके हतेली में हाथ रख रहा है एसे नहीं है ऐसे सपर्ष कर आँ गरम है के नहीं देख गरम है ना यह अगनी तत्व वाला शरीर है इसने भविष्य में क्या-क्या होने वाला अभी बताऊंगा जो अगनी तत्व का हाथ है वो क् खाली हाथ देखके ही पूरी उसकी जिन्दकी बता दें उसना सामुद्री का लक्षन है ये क्या है सुनो हाथ लंबा हो उंगली छोटी हो तो उसके सरीर में अगनी तत्व प्रदान होता है जल वायू पृत्वी आकास थोड़े कम होते हैं कि बेन कौन सा होता है अगनी तत्व प्रदानी इस साउंड कूट पानी इससे क्या होता है तुमारे सरीर में अगनी तत्व ज्यादा है इससे क्या होगा मैं ये कर दूं मैं वो कर दूं मैं यूं कर दूं ये अगनी तत्व प्रदान उने जिन जिनके अगर आपको लगे मेरी उंगली बढ़ी ये छोटी हे कनपीस हो तो हाथ यू लगा के देखिए हाथ गरम हो तो वो अगनी तत्व है अगनी तत्व वाला हाथ गरम होगा अगर गरम नहीं है कि कोई दूसरा ही तत्व है ये डेंजर तत्व है उसको छोड़े बेट बेटा बहुत दिकाया हाथ पूरा पवर ले लिया मेरा तुम इसी बाने अच्चा दिकाया देखो देखो नजर डालो मेरे हाथ आज से सुदर तेरी हाथों की लकीर बदलेगी, आज तेरी तक दीर बदलेगी, जरा तू आज बाखे देख ले, मिल जाएगा खोया का जाना, तो कृष्णागीरी आखे देख ले, तो कृष्णागीरी आखे देख ले, तेरी हाथों की लकीर बदलेगी, आज तेरी तक दीर बदलेगी, जरा तू आज बाखे देख ले, मिल जाएगा खोया का जाना, तो कृष्णागीरी आखे देख ले, तो कृष्णागीरी आखे देख ले, देखो अभी जिन जिन के हाथ मेरे भजन आगे चलने वाला है लेकिन जिन के हाथ नीचे हैं वो भाईरों के दुश्मन और जिन के आद ऊपर उनके तकदीर भी सूपर जिसने भी मैया को दिल से पुकारा देती है मैया उनको सहारा एक बार तो मैया को मना ले महाराणी का जोत जगा ले तु अरजी लगा के देख ले मिल जाएगा खोई आख जाना तो कृष्णगीरी आखे देख ले तो कृष्णगीरी आखे देख ले तो कृष्णगीरी आखे देख ले अब देखो जिनके हाथ भी लंबे हैं और उंगली भी लंबे हैं वो हाथ उल्चा करो हाथ भी लंबे और कहां से आई बेटा कहां से जोतपूरी कचोरी एरे भाई क्या है मैंने पिछली बार ऐसे मजाक में चोतपूरी कचोरी बोल दिया था उस दिन से लोग इतनी मावा कचोरी लाला के यहां भर रहे हैं फिर मुझे मालम पड़ा के कुछ चाइए तो इन से मत बोलो के बंड़ारे के लिए पैसा दो बंड़ारे के लिए कुछ वेवस्ता करो इन गंधूत लो हर दमगीला रहेगा कैसा रहेगा यह थंड़ा रहेगा कैसा रहेगा क्योंकि ये जल तत्व का हाथ है हातेली भी बड़ी हो उंगली भी बड़ी हो है शादवी जी कैसा है आपका हाँ जल तत्व है क्या है जल तत्व का हाथ है ये जल तत्व का हाथ जिनका भी है या तो ये पहुंचेंगे तो सबसे उपर पहुंचेंगे और रहेंगे तो सबसे नीचे रहेंगे क्योंकि इनकी जो creativity है वो high रहेगी कभी भी कुछ करने का जुनून रहेगा लेकिन उल्टा किये तो नीचे गिरेंगे जल में जैसे गोता खाता है जिसको तेर ना आया वो क्या कर लेगा उस पार पहुंच जाएगा और जो तेर ने नहीं आता है वो क्या करेगा हमें इसके बारे में आगे एक प्रवचन में अच्छे से बताऊंगा कि आत की हतेली वर कैसी हो तो क्या होता है वो मैं बात में बताऊंगा अब बताने जैसा नहीं है क्योंकि समय भेहरोजी का कवच भी सुनना है क्या सुनना है रक्षा पूरा पाना है यहां से हम गर जाएं जो आदमी हमको गूरता था वो मू नीचा करके चलें तो महराज जिनकी हतेलियां छोटी है लेकिन उंगली लंबी है वो लोग हात उंचा करो जिनकी हतेली छोटी है लेकिन उंगली नहीं वो नहीं बेटा हो नहीं हतेली छोटी उंगली लंबी नहीं वो भी नहीं वो भी नहीं वो जलतत्वका वो भी नहीं बेटा हो सब बराबर इस छोटे उमर में तो सब इतना ही रहेगा बच्चे हतेली छोटी हो उंगलियां बड़ी बड़ी यह वायू तत्व का क्या है व्याई वायू तत्व का सरीर है उसको गैस्टिक प्रॉबलम होता रहेगा और गैस पोत होगा मन चंचल होगा गुसा करेगा हसेगा रोयेगा यह बहुत कम लोगों को रहता है हजार में यह क्या दो क्योंकि यह जब बढ़ता है स्कुरू क्या हो जाता है धीला धीला हो गया रे मेरा धीला धीला हो गया चंगा चंगा हो गया रे मेरे चंगा चंगा हो गया चंगा चंगा हो गया रे मेरे चंगा चंगा हो गया अभी हमने देखा हतेली छोटी हो उंगली बड़ी हो ये अगनी तत्व हतेली भी बड़ी हो उंगली भी बड़ी हो जल तत्व अतेली छोटी हो उंगली बड़ी हो वायू तत्व अतेली भी छोटी हो उंगली भी छोटी हो अतेली भी छोटी ये कई लोगों को रहता है अतेली छोटी उंगली छोटी ये बहुत संगर्श करते हैं इनके जीवन में बहुत मैनत लिका होता है जिनकी हतेली भी छोटी होती है और उंगली भी छोटी है अरे माराज आप खुद अपने मूँ से ऐसे बोल दिये फिर हमारा विमोचन कैसे होगा अरे माराज के चरन में हो यही तुमारा दुख का विमोचन है ज्यादा तर इनको जौब करना पड़ता है मैं यह नहीं बोल रहा हो को जौब ही करेंगे लेकिन इस हाथ का यह नक यह स्वबाव है किसके हतेली भी छोटी उंगली भी छोटी देखो वो लोग ज्यादा तर का हतेली है किसका है पृत्वी जैसे नीचे रहता है उनको भी मैनत बहुत करना पड़ता है मैनत वाला जीवन होता है जो जल तत्व वाले हैं अधिकतर यह बहुत सफल हो जाते है